दर्सकों जाजा किप्राडी मौले के सिच्छक है गनेश रजक उनके बेटे बैभब कुमार कल साम से ही लपता थी उन्होंने मीडिया को बताया कि एक चंदन कुमार यादावै जिन से हमारे बेटे से उसने 15 सुर्प्य कर्ज लिया था हमारा बेटा लगतार उससे तगादा कर रहा था इसी कर में उसने कॉल करके हमारे बेटे को बुलाया और उसी दिन से मेरा बेटा लापता है दर्सकों को हम बारवर अपने चैनल के मादें से परपील करते हैं कि दोस्ती अच्छे लोगों से करें जब भी कोई भी कॉल आ या कोई भी दोस्त बुला है तो अपने अभी बाबा को माता पिता को निश्य दूरु से बोल के घर से जाए माता पिता का रोरो कर बुरा हाल है हलांकि जाजा थाने को सुचना दी गई है पर सासन अपने जाच में जूटा हुआ है देखते हैं रिजल्ट क्या सामने आता है फिर चेक बार अफिल करना चाहेंगे कि अपने बच्चों पर खाफ ध्यान रखें क्योंकि 14 से 20 साल के जो बच्चे हैं तो वो कच्ची मिटी की तरह होते हैं थोड़ा था भी अगर मौका मिलता तो भग सकते हैं इसलिए उस पर कड़ी निग्रानी रखने की सक्त जरूरत है देखिये हमारी खास रिपोर्ट कब सुचना देए उनिस तारिक अपने लिखी तावे दें दिया फिर परसासन ने क्या कहा है तहा कि मैं कोड़ी विवाद भी वाद या फिर कोई प्यार विवाद का चक्कर ने ने कोई कोई बीवाद ने तब मैंने उसका दोस्त बुलाया उसके बाद आपका बेटा अभी उसके साथ जो है गलत कामकिया उसके पास गया और उससी दिन से लखाता है पच्छा पाइसा मांगने गया है तो अब बाद से मेरे बच्चे नहीं आए तो रहने वाले कहा है चंदन जादा ने ने जड़ने दब दुमर्मो का रहा है नहीं कहां पर रहा रहा है तो कर बार में ग्राइबust 앞에 मिलने के लिए और उसके बाद में कि नाम इनी sowas कि में पड़ता है इंटर में पड़ता है। क्लास में पड़ता है। कौन मित्र कॉल किया चंदन चंदन क्या ना में पूरा उसका चंदन कहां रहता है क्वाटर रेवे क्वाटर 309 में अच्छा बेटे के इला पता कि अबने सुषना पुलिस को दी जिए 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 हैं 16 अरिक को